अखिल भारतिये कॉंग्रेस कमेटी द्वारा आगामी लोग सब चुनाओ ही तु जारी कॉंग्रेस के विजन को नियाई पत्र राजस्थान की राजधानी जैपूर में जारी कर दिया गया है। कॉंग्रेस के गोशना पत्र में वर्णित मुख्य रूप से पांच नियाई पर चर्चा की जा रही है जिसमें सर्वे प्रेथम युवाओं के लिए पहली पक्की नोकरी जिसके तहत हर सिक्षित युवा को सनाता की पढ़ाई करते हुए एक लाग रुपए सालाना की अधिक साथ दिया जाएगा वर्ति का भरोसा जिसके तहत 30 लाग सरकारी नोकरिया तथा सभी खाली पोस्ट कैलेंडर की अनुसा समय बद तरीके से भरा जाएगा पेपर लीग से मुक्ति री जाएगी क्योंकि यह एक देश व्यापी समश्या है विभिन प्रदेशों में पेपर ल सालों से प्रशन पत्र लीख हुए हैं और युवाओं का भविश्य बर्बाद हो रहा है राजस्थान में पेपर लीख हुए हमारी पूरिवर्ति सरकार पर आरोप लगे उसके बश्चात के इंद्र सरकार की परिक्षाओं के पेपर लीख हुए और हाल ही में उत्तर कोशी पर भारी पैनल्टी के साथ आजीवन कारवास का प्रावधान कर रखा है किन्तु अब कॉंग्रेस पार्टी दुआरा कानून लगा कर इस तरह का मेकनिजम तयार किया जाएगा जिसके तहट पेपर लीख ही ना हो उक्तिविचार राजस्थान प्रदेश कॉंग्रेस होने के आरोप लगाए गए किन्तु समझने की आवशक्ता है कि पेपर लीख होने के पास चाद सजा देने के लिए कानून तो बन गए परंतु पेपर लीख ही ना हो ऐसा मेकनिजम बनाने ही तो कानून लाय जाएगा ताकि पेपर लीख नहों और युवाओं के भवीशे क साथ खिलवार ना हो यह गारंटी इस वचन पत्र में कॉंग्रेस पार्टी ने दी है उन्होंने कहा कि यूवा न्याय के तहट ही संगटित छेतर में काम करने वाले गिग वरकर जो की उवर ओला ड्राइवर वे डिलिवरी का काम करते हैं उनको सामाजिक सुरक्षा देने के ल उन्होंने कहा कि यूवा रोशनी के तहट यूवाओं के लिए केंद सरकार 5000 करोड रुपे का न्याय स्टार्ट अप फंड बनाएगी उन्होंने कहा कि वचन पत्र में नारी न्याय के तहट हर गरी परिवार की महीला को हर साल महालक्ष्मी योजना की अंतरगत 1 लाख रु महिलाओं को केंद्र सरकार की नई नोक्रियों में 50 प्रतीसत महिला आरक्षन आधी आवादी पूरा हक के तैत इंडिया गठवंदन की सरकार बनने पर दिया जाएगा उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ने गारंटी दी है कि शक्ती का सम्मान करते वे आसा सहीयोगनी मिड्डे मील वे आंगनबाडी कार्य करताओं को ज़्यादा वेतन मिले तथा दुगने सरकार योगदान से उनको शर्शक्त करने का कार्य के जाएगा उन्होंने कहा कि महिलाओं को कानूनी हग और सरकारी योजनाओं की जानकारी देने वाले एक अधिकार सहेली हर पंचायत में अधिकार मैतरी के तहत निवक्ठी जाएगी और कामकार्जी महिलाओं के लिए सावित्री वाईफूले हॉस्टल दुगुने खोले जाएंगे डोटासरा ने कहा कि राजिस्थान में पूर्व वर्ती कॉंग्रिस सरकार ने कानून बनाया था कि नियूंतम पेंशन सहाइता राशी एक हजार रुपए होगी तथा हर वर्ष उसमें 15 प्रतिशत की बढ़ोतरी की जाएगी उसी आधार पर वर्तमार बिजेपी सरकार ने पेंशन को बढ़ा कर 1150 रुपए देने की घोशना की है उन्होंने कहा कि पूर्व वर्ती कॉंग्रिस सरकार दुआरा कानून बनाने के पशात अब यह बढ़ोतरी आवशक है और किसी को भी मांग करने की जरूरत नहीं रहेगी इसी तरह केंडरि में सरकार बनने पर मान दे भढ़ाने के लिए कानून लाय जाएगा उन्होंने कहा कि किसानों को सही दाम मिले MSP की कानूनी गारंटी दी जाएगी और स्वामी नाथ थन आयोग की रिपोर्ट में वनित फॉर्मूले के तहत MSP मिल सके इसके लिए कानून किसानों की कर्ज मुक्ति के लिए पर्मरेंट आयोग बना कर किसानों की कर्ज माफी प्रभावी ढंग से लागू की जाएगी उन्होंने कहा कि वर्तमान केंडर सरकार किसानों की मदद करने की बजाय उनका माहोल खराब उड़ाती है उनका मजाक उड़ाती है किसानों को त नियाय पत्र में गारंटी दी गई है कि किसानों को फसल नुक्सान पर 30 दिन के अंदर वीमा भुकतान का सीधा ट्रांसफर उनके खाते में किया जाएगा किसानों के लिए उचित आयात नरियात नीती बनेगी तथा जी एस्टी मुक्त खेटी हो यह वचन कॉंग्रेस देती ह जिसके तहट किसी के लिए सभी आवश्यक वस्तूओं से जी एस्टी हटेगा उन्होंने कहा कि श्रमिक न्याय के तहट श्रम का सम्मान करते हुए नियूंतम दैनिक मजदूरी 400 रुपे कम से कम होगी यह मन्रेगा में भी लागो होगी उन्होंने कहा कि राजस्थान में प कवर मुक्त इलाज के सुीधा परदान की जाएगी उन्होंने कहा कि शहरों में भी मन्रेगा की तरह रोजवगार मिले ऐसा कानून कोंगरेस की पूरुवर्ती गौंगरेस सरकार ने प्रदेश में बनाया था ऐसा अधिकार पूरे देश में मिले इसलिए निड़ने लिया गया कि केंदर में कॉंग्रेस की सरकार बनने पर मन्रेगा जैसी नई शहरी योजकार गारंटी योजना लागू की जाएगी उन्होंने कहा कि सामाजिक सुरक्षा के तहत ऐसंगटिक मजदूरों के लिए जीवन और दुरगटना भीमा की गारंटी कॉंग्रेस पर दान करती ह उन्होंने कहा कि मुख्य सरकारी कारियों में कॉंटरेक्ट सिस्टम मजदूरी बंद का सुरक्षित रोजगार का वादा कॉंग्रेस पार्टी कर रही है उन्होंने कहा कि सामाजिक व्यातिक समानता के लिए हर व्यक्ति हर वर्क की गिंति की जाएगी जिस से पता पड़े क ये देश के नागरिकों का किस औरकार करहाई सोर्कार तक आहेगों इसके जानकरी सरकार सरकार तक आए इसका मुल्यान कग्या जाकर सरकार दुवरा अच्छी योजनाय बनाई जा सकेगी उन्होंने कि जो सामाजिक वे आतिक रूप से कमजोर है उनका जेवन इस्तर सुधाने हे तू बज़ट प्रावधान कर योजनाय बनाए जा सकेगी जिसके लिए गिंते करना आवशक है उन्होंने कहा कि आरक्षन का हक दिलवाने हे तू सविधान संसोदन दुवारा 50 प्रतेशत की सीमा हटा कर SCST OVC EWS सभी वर्गों को आरक्षन का पूरा हक प्रदान करने की गारंटी कॉंग्रेस देती है उन्होंने कहा कि देश में जातीगर जनगनना होने के बाद देश में जिसका जितना हक बनता है प्रदान किया जाएगा चाहिवे व्यक्ति किसी भी वर्ग का हो उन्हो जन्दा दर्बान यूज में फिल हाल के लिए इतना ही